हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल maitri boutique में। आज आपके लिए बहुत खास वीडियो हम लेकर आए हैं। ये रिलेटेड है collar kurti की कटिंग से। हमने कटिंग का पहले भी वीडियो डाला था, लेकिन अब आपके लिए आज जो सबसे अच्छी चीज़ है वो है इसके लिए चार्ट, यानी कि किसी भी साइज़ के लिए अब आप इसको कट कर सकते हो बस इस चार्ट की मदद से। कॉलर कुर्ती से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स आती है वो सोल्व हो जाएंगी इस चार्ट से। आप देख सकते हो इसमें मैंने सभी साइज़ लगभग कवर कर दिए हैं शोल्डर और आर्म होल के लिए। ये साइज़ देखने के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। साथ में अगर मेरी तरह से आप कट करोगे तो आपके सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो देखिए चार्ट में हमने तीन कॉलम बनाए हुए हैं। सबसे पहले वाला कॉलम है हमारा वो मेजरमेंट जो आपने कस्टमर का लिया होता है, जो कंधे का आप मेजरमेंट लेते हो, ये वो वाला कॉलम है। दूसरे वाला कॉलम है जो अपने शोल्डर जो कटिंग करना है उसके लिए है, और तीसरा है आर्म होल के लिए। तो जो मेनली हमारे साइज होते हैं शोल्डर के लेडीज़ के अंदर वो 14, 15 और 16 होते हैं, लेकिन कई जो पतली लेडीज़ होती हैं उनके लिए 13 भी हो सकता है और ज़्यादा हैवी के लिए 17 भी हो सकता है। इसके साथ ही जो शोल्डर है आपको जो लेना है ये वो वाला कॉलम था सेकंड वाला, और थर्ड वाला हमारा आर्म होल के लिए बनाया हुआ है। तो देखिए इसमें से किसी एक साइज़ के लिए हमको कट करके दिखाएंगे। सबसे पहले इसको चार्ट को मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे मैंने इसको लिया है, बनाया हुआ है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं 13 से। अगर किसी का माप 13 है तो उसका हमें 14 लेना होगा कटिंग के टाइम, और उसका आर्म होल हमें लेना होगा 6.5 इंचेस। यानी कटिंग के टाइम देखिए हमने एक इंच ज़्यादा शोल्डर लिया हुआ है 14। इस तरह 14 के लिए आपको 15 लेना है, 15 के लिए 16, 16 के लिए 17 और 17 के लिए 18। हर बार हमें 1 इंच ऐड कर देना है जो भी आपका साइज है उसमें। साथ ही देखिए जो आर्म होल वाला साइज़ है हमें 13 इंच के शोल्डर के लिए लेना है 6.5 इंच तक। अगर आप तीरे को 15 इंच ले रहे हो तो आपको मुड्ढा लेना होगा पौने सात इंच, यानी कि छः पॉइंट सात पाँच इंच। इसके साथ ही अगर आप 16 ले रहे हो तो आपको सॉरी आर्म होल लेना होगा 7 इंचेस। 17 ले रहे हो तो इसके लिए लेना होगा 7.25 इंचेस और साथ ही 18 के लिए 7.5 इंचेस। यकीन मानिए इस तरह से अगर आप लेते हो शोल्डर और आर्म होल तो आपकी जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। साथ में जो सिलवटें पड़ने वाली और जो आपकी प्रॉब्लम थी खींचने वाली वो सभी आपकी सॉल्व हो जाएंगी। तो इसमें 14 के लिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, जो kurti है उसकी कटिंग करती हूँ। इसके साथ ही आप जो भी है शायद उसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया कटिंग का तो यकीन मानिए आप किसी भी साइज़ की kurti कट कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने जो फैब्रिक लिया है वो 2 फोल्ड है, यानी कि सिंगल जो पार्ट है फ्रंट वाला पार्ट उसकी कटिंग हम सबसे पहले करने वाले हैं। फ्रंट पार्ट के लिए देखिए हमने जो शोल्डर है वो 14 था, लेकिन हमें एक इंच ज़्यादा लेना है यानी कि 15 इंचेस। हम यहाँ पर निशान लगाएंगे 7.5 इंच पर, जो कि हमारा ओपन करने के बाद हो जाएगा 15 इंच। अब हम जो आर्म होल था हमारा वो लेना हमें 6.75 इंच।
यानी कि जो हमारा मुड्ढा है वो है पौने सात इंच। तो पौने सात इंच हम निशान लगाएंगे। दूसरी साइड भी यहाँ पर भी पौने सात इंच यानी कि सिक्स पॉइंट सेवन फाइव पर हम निशान लगाना है। अब जो तीनों निशान हमने लगाए हैं इनको आपको ज्वाइन करके एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। यहाँ पर भी हम लगा देंगे सेवन पॉइंट फाइव इंच पर निशान जो हमने ऊपर शोल्डर के लिए लगाया था। अब इन दोनों को भी हमें ज्वाइन कर देना है। नेक्स्ट अब हमें होगा जो चेस्ट है एंड ब्रेस्ट है उसके लिए मार्क करना होगा। ब्रेस्ट आपके अकॉर्डिंग कितनी भी हो सकती है, तो मैं यहाँ लेकर चल रही हूँ थर्टी सिक्स ब्रेस्ट के लिए। तो थर्टी सिक्स ब्रेस्ट के लिए हमारा यहाँ हम नाइन इंच पर निशान लगा लेंगे, यानी कि जितनी भी ब्रेस्ट हमारी होती है उसका एक चौथाई हमें निशान लगाना होता है। तो यहाँ नाइन इंच पर निशान लगा लेते हैं। अब दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना होता है कटिंग के लिए, तो उसके लिए भी मार्क कर लेते हैं। अब हमें जो आर्म होल है उसकी शेप डालनी है कुछ इस तरह से। अगर आपके पास शेपर है तो आप शेपर का यूज भी कर सकते हो। अब मेजरमेंट के अकॉर्डिंग जितनी भी आपकी वेस्ट है उसके निशान लगा लेंगे और साथ में जो दो इंच का हमने एक्स्ट्रा लिया था उसके लिए भी मार्क कर लेंगे। ध्यान रखिए हम यहाँ मार्कर का यूज कर रहे हैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए अच्छे से, नहीं तो कभी भी Suit Cutting में मार्कर का यूज नहीं होता, हमेशा चौक का यूज करना होता है। अब हमें ऊपर हमारा शोल्डर था, सॉरी यहाँ आर्म होल की साइड हाफ इंच का हमें डाउन करना होगा। यहाँ से जो हमारी कॉलर kurti होती है उसमें हमें ये डाउन करना होता है। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट है जो मार्क हो चुका है। अब इसको आप कट कर लेंगे। जहाँ जहाँ से हमने मार्क किया है वहीं से आपको कट करना है। फ्रेंड्स ये सिर्फ हमारा फ्रंट पार्ट था, ध्यान रखिए इस बात का। जो बैक वाली कटिंग है कॉलर नेक के लिए वो अलग से होती है, अलग तरह से होती है। तो चलिए वो भी आपको बताते हैं। तो ये जो दूसरे वाला फैब्रिक है हमने लिया है बैक पार्ट के लिए, देख सकते हो ये इसकी क्लोज साइड और ओपन साइड, इस साइड से ये ओपन है और दूसरी तरफ से ये क्लोज है। सेम ऊपर वाले पार्ट को भी रख लेंगे इसके अकॉर्डिंग ही। ऊपर से देखिए मैंने इसको छोड़ दिया है, आपको भी इस तरह से छोड़ना है। यहाँ पर 1.5 इंच आपको एक्स्ट्रा लेना होगा। साथ ही जो दूसरी वाली साइड है यहाँ पर भी 1.5 पर आप मार्क कर लेंगे, यहाँ से 1.5 पर, और जो हमने मार्क किया है इसको ऊपर वाली साइड इस तरह से मिला देंगे, यानी कि एक तरह से हमने यहाँ भी डाउन कर दिया है। अब जहाँ से हमारा फल पहले वाला पार्ट कट किया था वहीं से हम दूसरे वाला भी कट कर देंगे। पर इसमें समझने वाली बात यही थी, जो बैक पार्ट है आपको वह एक्स्ट्रा लेना होगा।
देखिए ये वाली कटिंग है हमारे बैक पार्ट की, जो नीचे वाली साइड है ये। अब जो नेक है उसके लिए भी आपको कटिंग करनी होगी। तो नेक के लिए आपको नेक की जो चौड़ाई रखनी है वो करीबन रखनी है पौने तीन यानी कि two point seven five inches. इसकी गहराई हम यहाँ रख रहे हैं थ्री इंचेस तक रख सकते हैं। अब इसकी हम राउंड शेप डाल देंगे कुछ इस तरह से। अब जितना हमने नेक की चौड़ाई फ्रंट वाले में ली थी उतना ही हम लेंगे बैक वाले में यहाँ पर, और जो 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया था वो उसको कट कर देंगे इस तरह से। जहाँ जहाँ से हमने निशान लगाए हैं वहाँ से आपको कट कर लेना है। देखिए इस तरह से। तो ये थी हमारी कटिंग। साथ में आपको जो फ्रंट पार्ट है उसमें कट डालना होता है, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है आप किस तरह का नेक बना रहे हो। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट बैक पार्ट दोनों कट चुके हैं। यकीन मानिए इस तरह से आप कटिंग करेंगे तो आपकी फिटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, गारंटी है ये हमारी। साथ ही अगर आपको सिलाई से कोई भी डाउट आता है तो आप हमसे पूछ सकते हो। इस तरह से दोनों पार्ट हमारे ज्वाइन हो जाएंगे और हमारी kurti जो है आप सील पाओगे। देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है ये, कटिंग में भी एकदम परफेक्ट इसकी कटिंग हुई है। तो यकीन मानिए आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो बहुत अच्छी आप kurti बना लोगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही आप हमें instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। हमारे instagram आईडी है maitri six zero three three, link description में मिल जाएगा। अगर आप नए यूजर हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल वीडियो होने वाला है। Thank you so much guys, आपने इतना कीमती समय हमें दिया। Bye bye.